हेलो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में फिर से यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन का एक छोटा सा मॉक टेस्ट है जो प्रीवियस ईयर बेस्ड है और इसमें टोटल पाँच टॉपिक आपको मैं कवर कराऊंगा, जिसमें कि आपको क्या क्या होंगे। देखिए, सबसे पहले होंगे कि मिस स्पेल्ड वर्ड होंगे, फिर आपका idiom phrase होगा, Filler होगा, Anto होगा, साइनो होगा, Error जैसे जो एग्ज़ाम में बहुत ही एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुत बार, तो उन्हीं सारे क्वेश्चन को और उन्हीं टॉपिक को लिया जहाँ से आप अच्छे स्कोर कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ थर्टी क्वेश्चन, पांच टॉपिक, और आप इस वीडियो को टेलीग्राम पे भी आप देख सकते हैं, जहाँ से, जहाँ से इसका पीडीएफ भी अवेलेबल हो सकता है, और साथ ही साथ इस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो टेलीग्राम पे Success Platform key बिना स्पेस दिए आप टाइप कीजिएगा, वहाँ से ज्वाइन करेंगे, सारे जितने भी वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ उन सारे वीडियो को आप देख पाएंगे। ठीक है, तो आइए आज सबसे पहले यहाँ पे फिल इन the blanks का टॉपिक है उसको कवर करते हैं। फर्स्ट यहाँ question, on my return from a long holiday I had to dash with a lot of work. देखिए यहाँ पे एक फ्रेजल वर्ब है, चार यहाँ पे ऑप्शन है जिसमें कि सारे के सारे यहाँ पे फ्रेजल वर्ब है और इन सारे फ्रेजल वर्ब के बारे में आपको पता होना चाहिए, तभी आप इस Filler को कर पाएंगे। खैर, यहाँ पे बात हो रही है कि on my return from a long holiday, लंबी छुट्टियों के बाद जब मैं आता हूँ वापस तो क्या करना पड़ता है, बहुत सारे काम करने पड़ते हैं, और वो काम करने पड़ते हैं जो कि पहले से बचा हुआ काम होता है उनको और अभी को सभी को काम जो बचा हुआ काम को भी पूरा करना होता है, ताकि काम क्या हो, एक बैलेंस हो जाए, एक बराबर लेवल में आ जाए, है ना। तो यहाँ पे उसी की बात हो रही है। तो यहाँ पे इसके लिए हम कौन सा वर्ड फिल करें, यहाँ पे कैचअप। कैचअप का मतलब बराबरी पर आ जाना, है ना, बराबरी पर, बराबरी पर आना या आ जाना। ठीक है, तो बराबरी करना किस सेंस में होता है, जो भी आप काम पेंडिंग में डालो उन सभी को काम करके एक बैलेंस करना। ठीक है, अब आते हैं यहाँ पे कैच ऑन। इसका मतलब ये कुछ आपको कुछ मीनिंग भी मैं बता दूँ फ्रेजल वर्ब का, जैसे कि कैच ऑन। कैच ऑन का मतलब क्या होता है, लोकप्रिय होना, लोकप्रिय होना। ठीक है, चलिए, और टेकअप का मतलब क्या होता है, किसी काम का शुरुआत करना। ठीक, किसी काम का शुरुआत करना। ठीक है, तो ध्यान रखिए, किसी काम का शुरुआत करना मीन्स कि टेकअप। आगे बढ़िए सवाल पे, चलिए यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, only one of the boys dash not done the homework given yesterday. ठीक है, यहाँ पे only one of the boys, देखिए वन ऑफ के बाद के एक रूल होता है कि वन ऑफ के बाद जो आपका यहाँ पे नाउन या प्रोनाउन होंगे वो क्या होंगे, प्लूरल में होंगे। ठीक है, लेकिन जो वर्ब होगा वो क्या होगा, वर्ब जो होगा, वर्ब होगा जो आपका सिंगुलर में होगा। ठीक है, तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब हमें ढूंढना है, है ना, सिंगुलर वर्ब हमें ढूंढना है, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हैज़ होगा। ठीक है, only one of the boys has not done the work given yesterday. जो होमवर्क यस्टरडे दिया गया था, ठीक है, बॉयज़ को, उसने नहीं किया है, ठीक है। और कोई भी एक बच्चा जो कल होमवर्क दिया गया था उसमें से कोई भी एक बच्चा होमवर्क नहीं किया है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे जो होगा Filler होगा वो हैज़ होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि each school has its own set of rules. Her school का अपना अपना कोई ना कोई रूल होता है। Dash all good peoples, all good pupils should follow them. और जितने भी जो गुड पुपिल्स हैं उन्हें क्या करना चाहिए, जो अच्छे छात्र जो अच्छे शिष्य हैं उन्हें उस रूल को फॉलो करना चाहिए। तो यहाँ पे और का सेंस आ रहा है, ठीक है, कंजंक्शन और के सेंस आ रहा है, तो इसके लिए हम एंड का यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ से क्वेश्चन आ रहा है आपका choose the one which express the right meaning, ठीक है। आपको यहाँ पे विच एक्सप्रेस राइट मीनिंग के बारे में बताना है, मीन्स कि right meaning in the sense कि आपको यहाँ पे आपको क्या करना है, सिनोनिम आपको बताना है, ठीक है। तो फर्स्ट यहाँ पे जो क्वेश्चन है यहाँ पे वो क्या है, ग्रैंडर। ग्रैंडर का मतलब क्या होता है, ग्रैंडर का मतलब होता है भव्यता, ठीक है। इसका मतलब होता है भव्यता, तो इसका जो साइन होगा वो क्या होगा, मैग्निफिशियंस, ठीक है। मैग्निफिशियंस का मतलब ही होता है भव्यता, बहुत ही शानदार, ठीक है, भव्यता या शानदार जिसको कहते हैं। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे जो क्वेश्चन क्या है, इंसेप्शन। इंसेप्शन का मतलब क्या होता है, इंसेप्शन का मतलब होता है शुरुआत, ठीक है। इंसेप्शन का मतलब होता है शुरुआत, और इसका जो करेक्ट साइन होगा वो उसका मतलब होगा बिगनिंग, ठीक है। नेक्स्ट है कॉलोसल। कॉलोसल का मतलब क्या होता है, बहुत बड़ा या विशाल, ठीक है। इसका मतलब होता है बहुत बड़ा या विशाल, तो इसका करेक्ट जो साइन होगा वो होगा इनॉर्मस। इनॉर्म इनॉर्मस का मतलब भी होता है बहुत बड़ा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि पैराडॉक्स। पैराडॉक्स का मतलब क्या होता है, जटिलता होता है, विरोधाभास होता है। तो इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो होगा या पजल होगा, ठीक है। पजल मतलब जटिलता, उलझा हुआ, ठीक है, पैराडॉक्स। नेक्स्ट क्या है, प्रोलिफरेट, ठीक है, प्रोलिफरेट। तो प्रोलिफरेट का मतलब क्या होता है, प्रोलिफरेट का मतलब होता है संख्या में बढ़ोतरी होना, संख्या में बढ़ोतरी होना। अब संख्या में बढ़ोतरी कब होगा, जब रिप्रोड्यूस होगा, इसका साइन होगा रिप्रोड्यूस, ठीक है। प्रोलिफरेट का मतलब होगा संख्या में बढ़ोतरी होना, इसका मतलब होगा रिप्रोड्यूस, ठीक। चलिए अब यहाँ से जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है Idiom Phrase का। Idiom Phrase बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में रोल प्ले करते हैं, ध्यान रखिएगा। जैसे यहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ है इसके बारे में आपको बताना है। In a tight corner, in a tight corner का मतलब होता है मुश्किल परिस्थिति में, मुश्किल परिस्थिति में, ठीक है, मुश्किल परिस्थिति में। मतलब क्या, the failure of crops in successive year put the farmer in a tight corner. मतलब क्या हो गया, आप जब क्रॉप्स का जो फेलियर है जो लगातार होता रहा, होता रहा है हर साल, ठीक है, लगातार हो रहा है, तो इससे क्या हो रहा है, जो फार्मर का हो रहा है वो फार्मर क्या हो पा रहे हैं, क्या उनको कष्ट हो रही है दिक्कत, तो वो मुश्किल परिस्थिति में आ जा रहे हैं, ठीक है। मीन्स कि उनके सामने एक डिफिकल्ट सिचुएशन क्रिएट हो रहा है फेलियर क्रॉप्स के कारण, ठीक है, जो लगातार हर साल होता रहा है जिसके कारण। नेक्स्ट क्या है, the story doesn't hold water. Hold water का मतलब होता है कि सही होना या फिर बिलीव करना, है ना। यहाँ मतलब होता है बिलीव करना, होल्ड वाटर का मतलब होता है बिलीव करना, बिलीव करना, ठीक है। होल्ड वाटर का मतलब होता है बिलीव करना, लेकिन यहाँ पे डजेंट बोला है, मीन्स कि can not be believed, means कि या तो वो सही नहीं हो सकता है या जिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता है, जिस पर विश्वास नहीं किया जा सकता है। The story doesn't hold water, इस कहानी पर विश्वास नहीं किया जा सकता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या है, on the cuff. On the cuff का मतलब होता है उधार। जैसे आप अक्सर दुकान से सामान लेते रहते हैं, कई बार आप क्या करते हैं कि पैसा नहीं होते, आप क्या करते हैं दुकानदार को उधार में लिख देना, ठीक है। वही यहाँ पे कि Raj couldn't pay the bill, so he asked the owner to put it on the cuff. Raj क्या करता है, बिल, बिल को पे नहीं कर सकता, कर सकता था, सो ही आस्क्ड द ऑनर, उसने ऑनर का कहा, ऑनर को कहा कि आप इसको उधार में लिख लेना। उधार में लिख लेना मतलब इसका क्या होगा correct answer, on credit, on credit इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या है कि his statement in out and out a lie. Out and out का मतलब क्या होता है, इडियम, पूरी तरह, पूरी तरह मीन्स कि क्या होगा यहाँ पे, पूरी तरह का जो होगा इसका मीनिंग टोटली होगा, टोटली, ठीक है, कंप्लीटली, टोटली जो स्टेटमेंट है पूरी की पूरी, पूरी तरह से ये झूठा है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्या है, play havoc. Play, play havoc का मतलब क्या होता है, प्ले हैवोक का मतलब होता है तबाही, इसका मतलब होता है तबाही या फिर विनाश, या फिर विनाश। अब आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे हैवी जब डाउनपोर होगा, बहुत ज़बरदस्त जब बारिश होगी कोस्टल एरिया में, तो वहाँ पे क्या होगी, भारी तबाही मचाएगी, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो काउज डिस्ट्रक्शन होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि to have a green thumb. To have a green thumb का मतलब होता है बागवानी, ठीक है, बागवानी करने का असाधारण गुण, असाधारण गुण मीन्स कि कह सकते हैं बागवानी करने का एक ऐसा कला, एक ऐसा गुण जो कि अनोखा हो, है ना। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो क्या होगा, to have a natural interest in gardening, means कि इसका करेक्ट आंसर होगा सी। थोड़ा ऊपर कर दे तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। चलिए अब आप यहाँ देखेंगे कि नेक्स्ट जो टॉपिक है रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड, बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से बहुत कुछ सीखेंगे आप, ठीक है। तो यहाँ पे रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड में मैं बताऊँ कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह में जो चार ऑप्शन है इसमें जो रॉन्गली स्पेल्ड है वो है बी। तो इसका करेक्ट मीनिंग के मीन्स का स्पेलिंग क्या होगा, ठीक है, इसका करेक्ट स्पेलिंग जो होगा वो आप नोट करें। यहाँ पे, यहाँ पे एक चीज़ छोड़ दिया गया है, डबल एम होना चाहिए था, I double M I N E N T. Imminent, imminent का मतलब होता है एडजस्ट, एडजेसेंट कह सकते हैं, निकटस्थ कह सकते हैं, निकटस्थ, ठीक है। तो ये हो गया। तो करेक्ट यहाँ पे जो होता है इमिनेंट होता है, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक ये है। बाकी E M I N E N T का मतलब क्या होता है, प्रसिद्ध। इसका मतलब क्या होता है, प्रसिद्ध, ठीक है, इसका मतलब होता है प्रसिद्ध। इलोक्वेंट का मतलब क्या होता है, बोलने में कुशल। इसमें क्या होता है, कुशल, बोलने में, ठीक है, बोलने में कुशल। नेक्स्ट क्या है, एक्सुबेरेंट, ठीक है। एक्सुबेरेंट का मतलब क्या होता है, भरा पर, भरा पूरा, है ना, भरा पूरा, हर चीज़ से संपन्न, ठीक है, ऊर्जावान, खुश, एक्सुबेरेंट। तो आपको कुछ, अ, तीन यहाँ पे वर्ड और भी थे जिसके मीनिंग आपको मैंने बताया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कौन सा वर्ड गलत है, गलत है ये वाला वर्ड, ठीक है। यहाँ पे जो गलत होगा, यहाँ पे ये वाला ग-, गलत होगा, यहाँ पे आर यहाँ पे लिखा हुआ था, डी लिखा गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्पेलिंग होता है स्कल्प्टर, टी ई आर नहीं होगा, टी ओ आर होता है, ये वाला मिस्टेक है। इसका मतलब क्या होता है, मूर्तिकार, इसका मतलब होता है मूर्तिकार। बाकी टेलर जो कि दर्जी जिसको कहते हैं, कपड़ा सिलता है, डॉक्टर जो डॉक्टर आप लोगों को पता है, फिटर जो नट वर्ट या मशीन का काम काज करता है, का जो मशीन का जो पुर्जा वुर्जा ठीक करता है उसको फिटर कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन नंबर सत्रह में कौन सा मिसपेल्ड है, तो मैथमेटिशियन मिस्टेक है। तो क्या होना चाहिए था, ए में टी एस तक तो ठीक है, यहाँ पे ए ना होकर के यहाँ पे ई होता, बाकी सही है, ठीक है, मैथमेटिशियन, ठीक है। बाकी स्टैटिस्टिशियन का मतलब होता है सांख्यिकीविद, डाइटिशियन जो कि आपका जो खान पान का तरीका बताते हैं, फिजिशियन जो आपके शरीर की बीमारी की पहचान करके इलाज करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाला कौन सा गलत है, क्वेश्चन नंबर एटीन में, क्वेश्चन नंबर एटीन में डी गलत है, तो उसका क्या होता है, पिकेयर्स होता है, ठीक है। यहाँ पे जो उसका स्पेलिंग होगा वो हो, क्या होगा, डबल सी नहीं होगा, P I C A R E S Q E, ठीक है, पिकेयर्स क्यू, ठीक है। पिकेयर्स क्यू का मतलब होता है पाखंडी, पिकेयर्स क्यू का मतलब होता है पाखंडी या धूर्त जिसको कहेंगे, ठीक है, धूर्त इसका कहेंगे।
चलिए, तो यहाँ पे स्पेलिंग क्या था, डबल सी ना होकर के सिर्फ सिंगल सी होता है। बाकी ग्रॉ ग्रोटेस्क्यू का मतलब आप सभी को पता होना चाहिए क्या होता है, ठीक है। और बाकी पिक्चर्स क्यू का मतलब भी आपको पता होना चाहिए, सिंपल है। या फिर हम बात कर ले यहाँ पे बर्लेस्क्यू, ठीक है। इन सभी का मीनिंग आप नोट कर लीजिए। जैसे कि ग्रोटेस्क्यू का अगर हम बात करते हैं, इसका मतलब होता है विकृत होता है, ठीक है। ग्रोटेस्क्यू का मतलब होता है विकृत होता है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे बर्लेस्क्यू का मतलब जो होता है कि मजाकपूर्ण विवरण होता है। पिक् पिक्चर्स क्यू का मतलब होता है मनोरम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में कौन सा मिसपेल्ड वर्ड है, तो यहाँ पे होना चाहिए था क्या, यहाँ पे जो स्पेलिंग मिस्टेक है वो है फॉर्मिडेबल। तो एफ यू आर नहीं होता, F O R M I D A B L E, formidable यहाँ पे होता है, ठीक है। फॉर्मिडेबल का मतलब होता है कि अभी आकार या शक्ति में बहुत बड़ा, ठीक है। बाकी इंडोमिटेबल का मतलब क्या होता है, इंडोमिटेबल का मतलब होता है जिसे दबाना संभव नहीं हो। एमिकेबल का मतलब मित्रतापूर्ण, कोई बात को सुलह कर लेना, ठीक है। और एडमायरेबल का मतलब होता है प्रशंसनीय, ठीक है। चलिए अब यहाँ से देखेंगे अपोजिट इन मीनिंग, ठीक है। अपोजिट इन मीनिंग, कंसीलिएशन, कंसीलिएशन का मतलब होता है सुलह, कंसीलिएशन का मतलब होता है सुलह, इसका अपोजिट क्या होगा, कन्फ्रंटेशन, ठीक है। कन्फ्रंटेशन इसका मतलब होता है झगड़ा, झगड़ा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या है, मिथ। मिथ का मतलब होता है झूठ, मिथ का मतलब होता है झूठ, इसका अपोजिट क्या होगा, सच, मीन्स की ट्रुथ। नेक्स्ट क्या है कि रिलक्टेंटली, ठीक है। रिलक्टेंटली का मतलब होता है बिना इच्छा का, बिना इच्छा से कोई किया हुआ कार्य, बिना इच्छा का, तो इसका अपोजिट होगा विलिंगली, इच्छा से, ठीक है। नेक्स्ट है म्यूटिलेट। म्यूटिलेट का मतलब क्या होता है, नष्ट कर देना, इसका मतलब होता है नष्ट कर देना, तो इसका जो होगा अपोजिट क्या होगा, मेंड। मेंड का मतलब होता है बनाना, ठीक है। चलिए लामेंट, लामेंट का मतलब क्या होता है, लामेंट का मतलब होता है शोक मनाना, ठीक है, किसी बात पर शोक जाहिर करना या मनाना। अपोजिट क्या होगा, रिजॉइस, मीन्स कि खुशी मनाना, खुशी मनाना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक आते हैं एरर पे, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है एरर का। Based on the newspaper reports we can conclude that many accident caused by reckless driving. अब यहाँ पे कॉज्ड बाय देख सकते हैं, वर्ब का थर्ड फॉर्म और बाय लगा हुआ है। पैसिव फॉर्मेशन, पैसिव फॉर्मेशन के लिए वर्ब के थर्ड फॉर्म के आगे हमें आर लगाना होगा, क्योंकि यहाँ पे तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक्सीडेंट्स लिखा हुआ था, ठीक है। यहाँ पे मिस, यहाँ पे टाइपिंग में मिस्टेक हुई, यहाँ पे मेनी एक्सीडेंट्स लिखा हुआ था, तो मेनी एक्सीडेंट के साथ क्या होता है, प्लूरल है, तो प्लूरल के साथ हम क्या यूज़ करते हैं, आर का यूज़ करते हैं, ठीक है। मेनी एक्सीडेंट्स यहाँ लिखा हुआ है, तो एक तो चीज़ ये है। और यहाँ पे ध्यान रखिए जब फॉर्मेशन पैसिव में होता, इसी कारण यहाँ पे इसके आगे कोई ऑक्सिलरी वर्ब की बात की गई थी, ठीक है।
वर्ब का थर्ड फॉर्म से पहले पैसिव फॉर्मेशन में एक ऑक्सिलरी वर्ब होना चाहिए आर। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था, कॉज्ड के पहले are caused by reckless driving. Reckless driving के कारण बहुत सारे एक्सीडेंट होते हैं, ऐसा न्यूज़पेपर की रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पे निष्कर्ष निकाला जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि the officer is angry on the clerk for not attending to the work. अब ऑफिसर एंग्री होते हैं क्लर्क पे क्योंकि अटेंड नहीं करता वो काम को। एंग्री ऑन नहीं होगा, एंग्री के साथ हम प्रीपोजिशन क्या बत-, लगाते हैं, विद। जैसा कि मैंने फिक्स प्रीपोजिशन वाले वीडियो में मैंने बताया था कि, और उसको आप देख सकते हैं, वीडियो को देख लीजिएगा, काफ़ी सारे मैंने रूल उसमें बताया फिक्स प्रीपोजिशन बेस्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, no sooner I had spoken than he left. देखिए नो सुनर का जो कंजंक्शन होता है दैन, पहले चेक कीजिए दैन होता है, लेकिन नो सुनर के बाद एक चीज़ और नोट कीजिए, नो सुनर के बाद हमें क्या आना चाहिए, पहले एक वर्ब आना चाहिए फिर सब्जेक्ट। यहाँ पे उल्टा हो गया, ठीक है, यहाँ पे हैड और आई होना चाहिए था, गलती से यहाँ पे गलत क्या है, I had कर दिया गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि you will be persecuted for bringing seed into Australia. अगर आप ऑस्ट्रेलिया में सीड को लाते हैं तो क्या होगा, वहाँ पे आपको सज़ा दी जाएगी, ठीक है। क्या किया जाएगा वहाँ पे, सज़ा दी जाएगी। तो देखिए यहाँ पे वर्ड ये नहीं होगा, परसिक्यूटेड का मतलब होता है धर्म या जाति के कारण किसी को सताना, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, प्रोसिक्यूटेड, प्रोसिक्यूटेड, प्रोसिक्यूटेड का मतलब जो होता है सज़ा देना, सज़ा देना न्यायालय द्वारा, ठीक है। बाकी इसका अगर मीनिंग लिखना चाहे तो लिख लगे सकते हैं कि धर्म या जाति के कारण सताना, ठीक है, क्लियर। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि you must either tell me the whole story और at least the first half. यहाँ पे हाफ होता, हॉल लिखा गया, फर्स्ट हाफ ऑफ इट। तो देखिए यहाँ पे आइदर और वाला केस है, तो और के बाद जैसा स्ट्रक्चर होगा उसी के और के पहले भी स्ट्रक्चर होगा, ठीक है। तो और से जो कनेक्ट होगा वो स्ट्रक्चर उसके और के पहले भी होगा। तो, तो यहाँ पे जो आइदर होगा वो किसके बाद होगा, तो या इसका जो स्ट्रक्चर बनेगा you must, you must tell me, ठीक है, यहाँ तक लिखा है, उसके बाद आएगा आइदर, मतलब समझे ये आइदर यहाँ पे आना चाहिए था टेल मी के बाद, you must tell me either the whole story और एटलीस्ट, या फिर यहाँ कैसे है और at least comma the first half, the first half of it, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का last question, the patient was accompanied with his friend. Accompanied के साथ प्रीपोजिशन विद नहीं लगाएंगे, यहाँ पे लगाएंगे बाई, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे कुल मैंने थर्टी क्वेश्चन करा है। I hope कि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और आप लोग नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप इस वीडियो को टेलीग्राम पे भी देख सकते हैं, टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करें, ज्वाइन करें Success Platform key को, वहाँ से सारे वीडियो को आप देख सकते हैं। Thank you very much.